हेलो फ्रेंड वेलकम टू आवर यूट्यूब चानल इंजिनियर्स ग्रूप फ्रेंड आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे JPSC Assistant Engineer 2013 के एक्जाम में पूछे गए General Study Paper के बारे में हम लोग इसके देखेंगे डीटेल में सॉलूशन करेंगे तो उससे पहले हम लोग देख लेतने हैं कि इस बार जो है क्या बारे में हम लोग अभी discussion कर लेते हैं तो वह चेंजे से आपको यह देखने को मिलेंगे कि 2013 में जो थे आपको General Study और General English दोनों का exam अलग-अलग हुआ था जबकि ऐसा इस बार नहीं है इस बार जो है दोनों subject को combine करके एक नया नाम दिया गया है वह नाम दिया गया है General Ability Test यानि कि General Ability Test के अंदर जो है आपको General English और General Study का combination देखने को मिलेगा और जो total General Ability है उसका weightage 200 marks का होगा और उसके लिए आपको दो घंटे का time दिया जाएगा जबकि पहले आपको तीन घंटे का time दिया जाता था पूछे जाएंगे तो इन दोनों सब्जेक्ट का syllabus क्या होने वाला है कहां से questions पूछे जाने वाला है उसका हम लोगों ने एक detail में discussion किया है तो यदि अभी तक आपने वह वीडियो नहीं देखा है तो वह वीडियो जाके देख लीजिए वह playlist में है तो हम लोगों ने previous video में हम लोगों ने discussion उस video किया है तो अभी तक यदि हमारे चैनल को subscribe नहीं किया है तो please subscribe और share जरूर कीजिएगा और bell icon को प्रेज जरूर कीजिएगा ताकि आपको JPSC से related हर हो information जो आपके लिए important है आप तक पहुँच पाए और हम लोगों ने एक crash course भी launch करने वाले हैं जो कि civil engineering जो JPSC assistant engineer का जो exam होने वाला है उसके basis पर हम लोगों ने design किया है जो की complete syllabus होगा civil engineering का हम लोग कवर्ड करवाने वाले हैं तो वो depend करता कि आप लोगों की response ज्यादस ज्यादा मिलेगा हम लोगों को तो हम लोग जल्दी से जल्दी इसको start करने की कोशिस करेंगे तो चलिया आ assistant engineer का exam होने वाला है इसमें आपको negative marking का प्रभधान नहीं है यानि कि negative marking आपको देखने को नहीं मिलेंगे यदि यदि मतलब जो question आपसे नहीं बन पा रहे हो वो भी आपको question करके आने है क्योंकि यहाँ पे आपको negative marking नहीं कटेंगे ठीक है इसलिए आपको वो question करके आने है तो चलिए देख लेते हैं general study का पहला question, पहला question क्या कह रहा है कि what does the letter s stand for in the wave terminology stdps जो है इसमें s का meaning क्या होता है तो इसमें s का meaning जो होता है secure तो इसका full form जो देखेंगे तो इसका full form होता है तो जो इसका full form होता है वो होता hyper text transfer protocol secure, h for hyper, t for text, t for transfer, v for protocol and s for secure तो इसका जो correct answer है वो है b यानि कि secure, second question जो है पूछ रहा है कि which of the following agencies in India provide financial support for the promotion of alternative energy uses यानि कि alternative energy use करने के लिए promotion में जो जो body जो है financial support करता है वो कौन सी body है ठीक है तो उसमें option में हम देख रहे हैं कि CERN, option B जो है NCERT, option C जो है SDBA और option D जो है IREDA तो friend इसका जो correct answer होगा वो होगा D यानि कि IREDA तो इसका फूल फॉल फॉर्म हो जाता होगा Indian Renewal Energy Development Agency चलिए दोस्तों तो देखते हैं तीसरा question, तीसरा question पूछ रहा है which of the following is not a major objective of a multipurpose river valley project यानि कि river valley multipurpose project का इन में से कौन सा objective नहीं है तो आप देख सकते हैं कि जो flood option A में दिया flood control तो यह जो है river valley project है इसका objective होता है flood control होता है, power generation भी होता है, irrigation भी होता है इसमें जो नहीं होता है वो होता है pest control तो option C जो है वो correct है चौथा question यह कहता है what is the full form of CDMA in mobile phones CDMA का full form क्या होता है ठीक है तो हम लोग जो है दो type का जो यहां पर network होते हैं, एक होते है CDMA और दूसरा होता था GSM ठीक है यहां पर पूछ रहा है CDMA का full form क्या होता है, तो friend CDMA का full form होता है code division multiple access तो इसका जो सही answer है वो है आपका A code division multiple access जबकि आपको GSM जो होता है GSM का full form होता है आपको friend यहां पर global system for mobile तो पांचमा question देखते हैं, पांचमा question क्या है कि Mount Sarve where the NASA rover Curie City is supposed to conduct experiment is on which of the following esterial body यानि कि यह कह रहा है कि नासा का rover Curie City वो experiment करने वाला था Mount Sarve पे वो किस esterial body पे हुआ तो वो जो है आपका जो सही answer है वो है Mars, यानि कि Mars के उपर उन्होंने यह experiment किया था तो option C जो है वो correct है, छटा question देख लेते हैं, छटा question यह कह रहा है कि where was the Indian Science Congress 2012 held यानि कि Indian Science Congress कहां हुआ था, जो 2012 में organized किया गया था तो वो option में देख लेते हैं, option A कहां न्यू देली, option B शिलांग, option C लुदियाना, option D भूमनेश्वर यानि कि भूमनेश्वर में हुआ था, जो Indian Science Congress 2012 का जो प्रोग्राम हुआ था, वो भूमनेश्वर में हुआ था सात्मा question देख लेते हैं, सात्मा question यह कह रहा कि in which year was IIT पटना established, तो IIT पटना जो है किस वर्स अस्थापित किया गया था, इसका जो अस्थापना दिवस है, IIT पटना का वो किस वर्स है, option A 2008, option B 2009, option C 2010, option D 2011 तो friend इसका जो correct answer है, वो है option A 2008, IIT पटना जो है आपको 6 अगस्त 2008 को अस्थापित किया गया था, friend आर्ट मा question यह कह रहा है कि which is the apex body of Indian scientist, option A है आपका Indian Institute of Science, option B है Indian National Science Academy, option C है National Academy of Science, और option D है Institute of Engineers, तो friend इसका जो सही answer है, वो है आपको option B, यान कि Indian National Science Academy, option B is correct, friend question number 9, question number 9 यह कहता है कि which of the following organization is working to spread scientific sensibility among school children is 10 to 17 years in the country in a big way, यानि कि वैसा कौन सा organization है जो 10 से 17 साल के school जाने वाले बच्चे में scientific sensibility improve करने के लिए पूरे देश में काम कर रहा है, तो ऐसा कौन सा organization है, तो ओप्शन में देख लेते हैं, care science, option B, राष्ट्रिय, प्रग्य अभिकाश, option C, जो है National Children's Science Congress, और option D, जो है विद्याले बिज्ञान से तू, इसका जो correct answer, friend, वो है आपको National Children's Science Congress, यानि कि option C, जो है वो correct है, question number 10, question number 10 यह कह रहा है, which of the following air pollutants are responsible for acid rain, within and downwind areas of major industrial emissions, यानि कि यह कह रहा है, कि वो कौन सा air pollutant है, जो responsible होता है, acid rain के लिए, तो कौन सा chemicals होता है, जो acid rain के लिए responsible होता है, कौन सा air pollutant होता है, तो option A है H2S and oxide of nitrogen, option B है SO2 and oxide of nitrogen, option C में है CO2 and H2S, option D जो है CH4 and H2S, तो friend, यहाँ पर जो correct answer है, वो है SO2 and oxide of nitrogen, यानि कि option B is correct, question number 11, question number 11 यह कह रहा है, कि 1 Coulomb of charge is contributed by how many electrons, ठीक है, तो 1 Coulomb charge जो है, वो कितने electrons के बराबर होते हैं, तो option A में है 0.625 x 10 19, option B 1.6 x 10 19, option C 10 19, और option D 1.6 x 10 12, तो friend, इसका जो सही option है, वो है option A, A is correct, यानि कि 0.625 x 10 19, जो होता है, 1 charge of Coulomb, जो होता है, 0.625 x 10 19, electrons के बराबर होता है, question number 12, question number 12 यह कह रहा है, inspire, यानि कि innovation in science pursuit for inspired research is a program initiated by, ठीक है, inspire जो एक program है, जो innovation in science pursuit for inspired research के लिए है, वो जो है program कौन initiate करता है, S-E-R-C, option B, IDBI, option C, DST, option D, U-C-E-T, तो friend, इसका जो correct answer है, वो है option C, यानि कि DST, Department of Science and Technology, Department of Science of Technology, जो है वो जो है, इस program को initiate करता है, question number 13, question number 13 यह कह रहा है कि, हमारे पास N number of resistance है, जिसमें एक resistance का value है, परतेक resistance का value है, R है और वो connected है parallel में, यानि कि parallel में connected है, तो उसका resultant होता है, और वो X के बड़ाबर होता है, जब हम N number resistance को और जिसका एक resistance का value R हो, यदि उसको हम series में connect कर देते हैं, तो उसका जो total resistance होगा, वो किस के बड़ाबर होगा, तो friend, option A है N into X, option B है N square into X, option C है X upon N, और option D है R times of NX, तो friend, इसका जो correct answer हो जाएगा, वो हो जाएगा N square X, यह जो है option B is correct, question number 14, question number 14 यह कहता है कि at which of the following places in South India are the people protesting against the building of a nuclear power plant, यानि कि South India में nuclear power plant बन रहा था, उसके लिए protest चल रहा था, वो कौन सा palace है, South India में मतलब nuclear power plant के लिए building बन रहा था, तो वहां के मतलब कौन से जगह के लोग थे, जो protest कर रहे थे कि यह building वहां पे ना बने, तो वो जो है आपका option जो है, कुन्डा कुलम में के जो लोग थे, वो पोर्टेस्ट कर रहे थे, नुकलियर power plant के लिए जो हाँ पे बिल्डिंग बन रहे थे, उनके लिए यह लोग पोर्टेस्ट कर रहे थे, option B is correct कुन्डा कुलम, question number 15, question number 15 यह करेक, Sunuta Williams went to the space station on July 15 in a spacecraft belonging to which of the following countries, Sunuta Williams 15 July को space station के लिए गई थी, तो उसके लिए जो spacecraft जो यूज हुआ था, यूज की थी उन्होंने, वो किस country से भिलोंग करता था, वह जो स्पेस क्राप्ट है, तो option A जो है चैना, option B है USA, option C Russia, option D जो है इंडिया, तो जो उन्होंने, मतलब उन्होंने जो space craft यूज की थी वो की थी रसीया का, तो रसीया का जो इसके space craft था, Russian spacecraft, आप्ट आप्ट सोयज टीये में ठीक है इनका उन्होंने यूज की थी फ्रेंट कोश्चन नमेर 16 यह कहता है कि वाट इस ए ब्लू मून ब्लू मुन क्या है option A, when a second full moon appears in a calendar month, option B, when there is a hole of water vapor visible around the moon, option C, the last full moon of the year, option D, as moon is visible from the Arctic region तो इसका correct answer है वो है option A, यानि की when a second full moon appears in a calendar month question number 17 question number 17 यह कह रहा है where is the headquarter of Indian Space Research Organization situated यानि कि ISRO का headquarter है वो कहां पे है ठीक है तो option A जो है आपका चेन्नाई option B Shri Hari Kota option C Bengaluru और option D जो है New Delhi तो friend इसका जो सही answer वो है Bengaluru यानि कि ISRO का headquarter है वो है Bengaluru में है जबकि 37 धवन Space Research Center जो है वो है आपको Shri Hari Kota में तो Shri Hari Kota में किसका headquarter है 37 धवन का 37 धवन Space Center जो है वो कहां पे है Shri Hari Kota में है ठीक है तो friend question number 18 देख लेते हैं कि what is ductile ductile क्या है a new kind of concrete a new electron microscope a semiconductor या फिर a super crane तो friend इसका जो correct answer है वो है a new kind of concrete यह जो है ductile जो है एक नया टाइप का जो है concrete है question number 19 question number 19 यह कहता है कि wet sand is more compact than dry sand क्यों मतलब जो wet sand होता भींगा हुआ जो sand होता है वो dry sand के compare में ज्यादा compact क्यों होता है option a because water creates water bridges between sand grains option b because sand requires the strength of concrete option c it is false, option d because the volume of sand decrease by half तो इसमें option c जो है वो बिल्कुल ही गलत है क्योंकि यह false statement नहीं है जो wet cement होता है ज्यादा compact होता है as compared to dry sand तो यह एसा क्यों होता है क्योंकि आप जब equal volume में आप dry sand लेंगे और equal volume में यदि आप weight sand लेंगे तो आप वहाँ पे देख पाएंगे that weight जोहगा yogurt जादा होगा यानिक्वेट जादा होगा जो great sand होगा उसका weight जदा होगा और यानिक्वेट जादा होगा तो उसका 20 कह रहा है कि who among the following was not a winner of Nobel Prize for physics 2011 यानि कि physics के लिए जो Nobel Prize 2011 में दिया गया था उसका winner इन में से कौन नहीं है ठीक है तो इसमें हम देख लेते हैं कि option A में जो है सॉल इनको मिला था option B जो है brain piece assessment इनको भी मिला था option C जो है एडम जी इनको भी मिला था तो option D जो है WC रॉंट जैन इनको नहीं मिला था option D is correct यानि कि 2014 जो फिजिक्स का Nobel Prize था वो WC रॉंट जैन को नहीं मिला था यदि यहीं रहता किन को मिला था इनमसी इन से कोई भी option आपको देखे तो उन पर आप लोग टिक कर सकते हैं question number 21 यह कह रहा तो 1 kwh kilowatt hour is the same edge यानि कि 1 kwh किसके बढ़ाबर होता है ठीक है option A 36 into 10 के power 5 watt option B 36 into 10 के power 5 ERG option C 36 into 10 के power 5 Joule option D 36 into 10 के power 5 BTU तो सबसे पहले आपको यह देखना है कि इसका यूनिट होता हूँ जूल में तो option C जो है 36 into 10 के power 5 Joule यह option C is correct इसका जो value होता हूँ होता है 3.6 million 3.6 million Joule 36 into 10 के power 5 Joule जो है जूल है वो correct है question number 22 question number 22 क्या कह रहा कि which of the following do common microwave oven use to generate energy तो कौन सा इसमें जो question यह कह रहा है कि इसमें से कौन सा ऐसा डिवाइस है जिसका यूज होता है micro oven में energy generate करने के लिए option A thermoset option B magneton option C particle accelerator और option D जो है वो है super conductor तो इसका जो आपका सही answer हो जाएगा वो हो जाएगा option B यानि कि magneton का जो यह device है इसका यूज हम लोग energy generate करने के लिए micro oven में करते हैं question number 23 question number 23 यह कह रहा है कि to which class of levers does the bottle openers belong bottle open करने के लिए जो हम लोग lever का यूज करते हैं कौन से class belong करता है class 1, class 2, class 3 and option D none of the above इसका जो सही answer हो है option B यानि कि class 2 से यह belong करता है जो bottles opener होते है question number 24 question number 24 यह कह रहा है कौन सा ऐसा layer है option A stratosphere, option B troposphere, option C ozoneosphere या option D none of the above तो इसका जो correct answer है वो है ozoneosphere ठीक है ozoneosphere जहाँ जो है जो अल्ट्रा वालेट रे जो direct अर्थक आता है उसको रोकता है कौन सा ozoneosphere question number 25 question number 25 यह कहता है what is maglev maglev क्या है A supernova, A system of transport, option C the tallest building, option D जो है A tailious को तो इसका correct answer है वो है system of transport यह मतलब maglev किस application पर work करता है तो यह करता है magnetic repulsion पर work करता है यह magnetic repulsion के best है यह system जिसके उपर यह work करता है और यह use किया जाता है system of transport work तो friend आज के वीडियो में बस इतना ही हम लोग ने अभी जो है एक से लेके 25 question तक का solution वो detail में किया है next video जो आएगा part 2 उसमें हम लोग 26 से लेके 50 तक का question करेंगे तो ऐसे हम लोग यह पूरा 4 part में कर लेंगे ठीक है ताकि यह video लंबा नहों तो I hope आज आपके लिए useful रहा होगा यह information जो आप लोगों से provide की गई है तो हमारे चैनल पर आप लोग नए है तो चैनल को share और subscribe जरूर कीजिएगा तो आज की video में इस नहीं thank you so much